Hello welcome friends, Devbhoomi education point में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना।
दोस्तों, आप लोगों के लिए आज के वीडियो में कुछ खास हम जानेंगे, पूरी इन्फॉर्मेशन आपके लिए क्या होने वाली है। यहाँ पर हम दो चीज़ें आपसे डिस्कस करेंगे। एक तो शिक्षक भर्ती, जो बेसिक शिक्षकों की भर्ती थी जिसमें तीन हज़ार पदों पर भर्ती होनी थी प्राथमिक स्कूल में, उसकी हम बात करते हैं थोड़ा सा उसके बारे में क्या क्या अपडेट है, क्या नई जानकारी है, क्योंकि आपको पता ही है ये पिछले कुछ टाइम से आ, ये भर्ती फंसी हुई थी और इस पर क्या इन्फॉर्मेशन आ रही है, क्या प्रोसेस चल रही है। दूसरा ये जो Lt और Lecturer की परीक्षाएं होनी है, चौदह सौ पद Lecturer सॉरी Lt के और पाँच सौ सत्तर पद पर जो है Lecturer की भर्ती होनी थी। इसके बारे में भी थोड़ी मतलब क्या नई न्यूज़ आ रही है, क्या यहाँ पर होने वाला है, उस पर बात करेंगे। और उसके बाद ठीक है, सीएम के मुख्य सलाहकार ने खाली पदों की भी जानकारी ली, इसके बारे में क्या बताना है। ये दो चीज़ हमारी अभी फ़िलहाल मेन है, इसके बारे में आपसे बात करूंगा। दोस्तों, प्रदेश के प्राथमिक स्कूलों में शिक्षकों के तीन हज़ार पदों पर भर्ती हो रही, भर्ती में देरी हो रही हो रही है, आपको पता ही है, सभी को पता है। तो इस मामले में सरकार जो है सुप्रीम कोर्ट नहीं जाएगी, सरकार ने ये डिसीजन अभी लिया है, क्योंकि इस समय जो है जो हाई कोर्ट है, हाई कोर्ट में इन भर्ती इस भर्ती को लेकर सुनवाई चल रही है और हाई कोर्ट की भर्ती का जो भी फैसला आएगा उसी को ही अमल में लिया जाएगा, ये कहना है मीनाक्षी सुंदरम जी का, ठीक है, शिक्षा सचिव हैं जो यहाँ पर। तो दोस्तों उन्होंने कहा कि सरकार चाहती है कि बच्चों को जल्द से जल्द शिक्षक मिल सके और प्रदेश में प्राथमिक स्कूलों में सहायक अध्यापकों की भर्ती की प्रक्रिया चल रही है। इसके लिए सभी जिलों में अभ्यर्थियों से आवेदन मांगे गए थे, लेकिन प्रदेश सरकार की ओर से पहले nios से राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय शिक्षण संस्थान से अठारह महीने का DElEd diploma in elementary education जिसे बोला जाता है, तो इसका कोर्स करने वाले जो कैंडिडेट थे उनको भर्ती के लिए जो है वैलिड करार दिया गया था, मान्य करार दिया था, लेकिन और उसके बाद उनको आवेदन का मौका भी दिया था। जैसे कि आपको पता होगा, पहले उनको मान्य नहीं था, फिर बाद में थोड़ा उन्होंने हंगामा किया था तो उनको इसके लिए मान्य करार दे दिया गया था, लेकिन कुछ टाइम दिया गया था उनको दोबारा से आप जो है अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म को। लेकिन इसमें फिर से प्रॉब्लम होने लगी, जो डाइट से जिन लोगों ने डीएलएड किया था उन अभ्यर्थियों ने विरोध किया और उसके बाद सरकार को जो है इस पर झुकना पड़ा। तो शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे ने ये निर्देश दिया कि nios से डीएलएड को शिक्षक भर्ती में मान्य किए जाने के आदेश को रद्द कर दिया जाए। जो उन्होंने कहा था कि जो nios से डीएलएड है उनको इस भर्ती में मान्य कर दिया गया जाए करके ऐसा निर्देश दिया था, उसको उन्होंने वापस ले लिया था, रद्द कर दिया था। ये सब आपको पहले से पता है। उस समय ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा डिस्कस की थी, हमने भी डिस्कस की थी और आप लोगों ने भी अपनी राय, अपनी प्रतिक्रियाएँ हमको दी थी। दोस्तों, इसके बाद से शिक्षक भर्ती का ये मामला कानूनी दांव पेच के चलते उलझा हुआ है और डाइट और nios से डीएलएड करने वाले अभ्यर्थियों की ओर से इस मामले में हाईकोर्ट में अलग अलग याचिकाएं दाखिल की गई हैं, जबकि टीईटी अभ्यर्थियों की ओर से एक जनहित याचिका दाखिल है। टीईटी अभ्यर्थी का कहना है कि कोविड की वजह से टीईटी के रिजल्ट में देरी हुई है। अब यहाँ पर टीईटी भी एक नया दांव पेच फंसा हुआ है, क्योंकि अभ्यर्थियों का कहना है, स्टूडेंट्स का कहना है कि कोरोना की वजह से टीईटी जो है अपने नियत समय पर नहीं हुआ था, तो इसमें लेट हुआ था, तो इसकी वजह से हमको भी एक मौका मिलना चाहिए, ठीक है। और ऊपर से अगर ये होता है तो इसके बाद जो परसों डिसीजन आया है, जिसको सात साल से बढ़ा करके तीस सॉरी आजीवन कर दिया गया है, तो वो भी ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, भाई पहले ऐसा नहीं था, जबकि 2011 से हम वैलिड हैं, तो फिर हमको भी मौका मिलना चाहिए, है कि नहीं। तो यहाँ पर वो भी अपनी बात रखेंगे, संभवतः देख लेना, ये अभी आ, कुछ नहीं हुआ है, लेकिन आने वाले कुछ दिनों के बाद देखना ये लोग भी कहेंगे कि 2011 से हमको मौका में जो है हमारा वैलिड है, तो इसका मतलब है कि हम भी एलिजिबल हैं, है ना। तो यहाँ पर वो लोग भी यहाँ पर ऑब्जेक्शन करेंगे, वो लोग भी अड़ंगा इसमें डालने वाले हैं अभी। चलिए, बाकी आपकी राय क्या है, आप अपनी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं दोस्तों, ठीक है। तो अब शिक्षा सचिव के मुताबिक हाईकोर्ट ने शिक्षक भर्ती मामले में दोनों याचिकाओं को पीआईएल में मर्ज कर, कर दिया है ताकि शिक्षक भर्ती मामले में जल्द फैसला आ सके। शिक्षा सचिव ने कहा कि सरकार चाहती है कि बच्चों को जल्द से जल्द टीचर्स मिल सके और यही वजह है कि इस मामले में हाईकोर्ट को का जो भी फैसला आएगा सरकार उस फैसले पर ही अमल करेगी और सुप्रीम कोर्ट नहीं जाएगी, ठीक है, और उसी के आधार पर शिक्षकों की भर्ती कराई जाएगी। दूसरा दोस्तों, कोविड कर्फ्यू के हटते ही जितने भी एलटी के शिक्षकों की भर्ती होनी है, लगभग 1400 पद यहाँ पर थे और उसके बाद 570 पद लेक्चरर के थे, जिसकी परीक्षाएं होनी थी। 25 अप्रैल को परीक्षा होनी थी एलटी की और लेक्चरर की का जो प्री एग्ज़ाम होता है, जो कॉमन पेपर होता है, वो हो चुका है स्क्रीनिंग वाला। तो इसकी प्रक्रिया जल्द से जल्द शुरू हो जाएगी जैसे ही कर्फ्यू हटेगा और इसकी स्थिति थोड़ी सी सामान्य हो गई। अभी कोई डेट या कोई मंथ ऐसा संभावना कोई नहीं दिया है, बोला है कि जैसी ही स्थिति सामान्य होती है वैसी ही परीक्षा शुरू कर दी जाएगी। तो कोविड को लेकर स्थिति सामान्य होते ही इन पदों पर भर्ती कर दी जाएगी, ये यहाँ पर बोला है। ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए जो है हमने दे दी। दूसरा एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, मुख्यमंत्री के मुख्य सलाहकार शत्रुघ्न सिंह ने शुक्रवार को शिक्षा विभाग के अधिकारियों की बैठक ली और बैठक में उन्होंने विभाग में शिक्षकों और कर्मचारियों के खाली पदों की जानकारी ली। उन्होंने कहा कि जितने भी पद खाली हैं उन पदों को जल्द से जल्द भरा जाए। ठीक है, यहाँ पर ये भी जानना ज़रूरी था। चलिए, यहाँ पर आप लोगों को दुविधा में है और सभी दुविधा में है कि ये एग्ज़ाम कब होंगे, इनकी क्या प्रोसेस चल रही है। तो आप लोगों को एक अपडेट मैंने थोड़ा सा दे दिया है। अगर आपको अच्छा लगा या ख़राब लगा, जैसा भी लगा आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों।
बाकी वीडियोस के लिए हमारे साथ बने रहें। इस वीडियो में इतना ही है। घर पर रहें, सेफ रहें, सुरक्षित रहें दोस्तों। धन्यवाद।